नमस्कार दोस्तों मैं जीवन पंडीत आप लोग को मेरे जिनैन में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों दोस्तों आज हम दिखाएंगे की डेपी बोरा यानि जो ख़द हम लोग खेती में देते हैं वह डेपी का जो पेकट बोरा रहता है वह बोरा से हम थेला की स्थर से ब बहुत ही मजबुत होता है दोस्तों गवाल हम अध्र कामों में बहुत ही लाव होता है जो की मजबुत रहता च्लिने के बाद कॉमेंट में जरूर लिखे दोस्टों आई सिधा काटिंग किस तरसे द्हें बनाए जाएका दोस्तों फट्टी बनाएंगे दोस्तों आप चलिए दिखाते हैं काटेंगे और किस तरसे बनाएंगे दोस्तों अमाल समान होने के लिए बहुत ही फाइदा होगा दोस्तों मझबूत रहेगा नहीं चलिए दिखाते लगे थेला अपटी बहुत करना देखे इसका क्या बोलता है लंबाई कितना है लंबाई तो टोटेल उपर से तो नीचे तक साड़े साथ रहेंची होगा इसका सामने और साड़े बीस इंची पट्टी रहेगा 8.75 इतना रहेगा और हैंडल रहेगा तोस्तों इसी कानफ से हम अभी थेला करेंगे यह बोरा है यह बोरा हमारे इधर देखिए यह बोरा है यह तो खाद का खाम हो आ चुगा अब इसमें स कितना है लंबाई यह आपका है साड़े सात्रां इंची तरफ दोनों तरफ आपका सलाई में बात जाएगा एक हम इंची करके इसलिए साड़े एक इस नहीं है यह पॉइंट से काट देना है इस पॉइंट से काटने के बाद इस तरह से काट दें इस तरह से काटें यह हो गया प्रॉन पॉट्टी यानि इसमें समान होने के लिए बाद बड़ा थिला दूस्तों बनने के बाद आप देए यह यहाँ इधर इधर हैंडल बनेगा इधर शाइज पटी बनेगा अब पटी अब इसी से पट्टी करना है भीट बते इसको पट्टी का चोड़ा है आठ पजचतर तो आठ पजचतर है तो आपको लेना पड़ेगा अध्या पजने अब दौटी लेना पड़ेगा यहां यहां इधर एक लेना पड़ेगा आपकर क्या करना है आप इसको इसको काट के मिला करना है क्या यहaguगा ही है यह समय होगी और इसंतर सो सब्सक्राइब का करते हैं 20 होगे बेंट है इतना तरग यह इतना डगवार है के लिए मुँं़ कई जिए इतना द्या गया है उसे-छन्द इhington कि यह अपको कि मुटना पड़ेगा और इस तरह से इसको मोड़े गर विए इस तरह करके मौड़े यह रहाय आपका कर दो तरह डाप दो कि और सुई इसमें मोटा लगा गाएगा काएकिफ फेंट कप्ला से तोड़ाहां हाड है कि यह मोटा सुई लगाई तरफ दोनों तरफ दिये आप क्या करना यह पट्टी पट्टी करें यह पट्टी को बनाना है उसी तरफ पट्टी जो बनेगा पट्टी का मूह भी उसी तरह आप मोड लिए कि यहां पट्टी काटेंगे यह दोसे करने की इसको आदा कर लेंगे अधा करने के बाद देखिए ज्यान से लौ बहुत इसका पॉइंट हम पॉइंट निकालते हैं दोस्तों देखिए कि इस तरह से यहां समन किए समन करने के बाद यहां पर पॉइंट यहां लगा दिये इसके बाद क्या हुआ तो पोय लग लगिया अब इस ते थोड़ा सा आगा अगे और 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 दो गलत हो यह नहीं होगा इस इस पॉइंट यह लेंगे भी पॉयंट यहां हुआ तो यहां तक आएगा यहां त्क यहां तक आया तो ऑज़ाय यहां तक काया टिक वह यह स्लाइब का निशान हो और या पर रहोगा दूसरां यहां हर यह स्लाइब कि अषा से दोने काट लेते हैं आधाक पॉइंट करना पड़ा दिए इसको इसतर से पॉइंट कीजिए यहाँ पर बीच में पॉइंट आप दीजिए केंची का पॉइंट दे दे दिते हैं इससितर दोनों पट्टी में दे दी आप इसका भी पॉइंट यह तेला का भी मेन जो है फ्रॉन्ट उसका भी इसका भी हम यह पॉइंट देदिया है आप देखिए दिस पॉइंट से इस तरह से में आने मिला करद आपको इसलाई सेटिंग करना देखे sven को कि가 Okay को कीशा जाएगा यहां जाने के बाद किये दोस्तों यहां अन्मेचिंग खा गया है और देखिए यह जाने के आप यह स्ञेचर रखते हैं आप देखे यह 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 पॉइंट फीचिए यह पॉइंट है इसका मतलब यह पट्टी हमने सिख सही स्लामत कार लिए पट्टी बठाने के बाद इसमें फिर पाइपिंग बठाना पड़ा का आप देखिए वह दिखाएंगे पाले देख लिए किस तरह से इसको आप स्लाइक करते हैं यह काटा हुआ है आप देखिए इसमें क्या होगा द करते शह informações मीलगया आप सब्सक्राइब इसका एकार्टि में कुछ गरी हम थरी नहीं ही कुछ भाधाएंग नहीं होरा है यह हुआ है कार्टि लुट कि यह कला एक हिक हो मिने बताया ह। ai पूरा करने के बाद फिर इसको भी इस तरह से घुमा दीजिए अब देखिए यह पेकेट थेला की तरह बन रहा है तो चोखट की तरह बन रहा है आप इस तरह को इसको भी स्लाइस तरह कीजिए दोस्तों यह स्लाइद कर दीए अब क्या करना यह कपड़ा इसमें बिठा देना ताकि क्या वाद देखने भी खुब स्वाद रहेगा और मजबूत भी पुरा रहेगा इस तरह से स्वाय इंची से आप काट लेंगे की टुकड़ा और जितना चाहिए दोनों तरफ यह आपको काट ले लिजएगा देने के बाद यह तरसे बीठागी कि इस तरसे देखी इस तरसे पिटाते हैं इस तरसे इसको इस मोड़ी दिये और यह सलाया कर देंगे पूरा जितना यह पट्टी हमने श्लाय कीया है इस में क्या होगा देखने भी खुश्रोज रहेगा और क्या होगा ठिकाव पुरा मजबुद रगा धगा इतका जो है बोरा का ये खुलेगा नहीं इसलिए की स्थे करते हैं कि इस तरह से इह और इस तरह चीक से आप स्लाइक चलाईए एक चाप की दूरी से ही स्लाइक होगा यह पूरा स्लाइब हो गया आप देखिए इसको किस तर से फिनिसिंग करते हैं इसको सिधा कर लेते हैं इसको करने के बाद इस तर से आप इस तर से इसको फिर मोर दिये फिर मोर दिये इस तर मोर देते हैं बास यह स्लाइब का फिनिसिंग पुरा हो गया यह आपका पाइपि इस तरह से यह अप आपके पास तो फुराना कपड़ा मैं नया कपड़ा जो आपका पेर्ट सब्लाइब नाते हैं उसमें कुछ बाइशता है कुछ भी रहेगा उस कपड़ा से इस तरह का पाइपी बना लेजेगा और बेठा इस थे पाइब क्या होगा तो क्या नहीं पांता है जो रिजक्ट होई गया उस आपका कबड़ा भी आप इसमें काम लगा सकते हैं और देखने भी खुष्षद रहेगा और आपका थेला भी पुरा मजबुद बनेगा इसतरा से अब हैंडल लगा दिजिए यह थेला कंप्रीट हो गया दोस्तों और इस वीडियो में आप लोगो देखने को मिला की बोरा से इस तरह से इस तरह बनाए जाए गाना दोस्तों पट्टी बहला थेला किसे बनाती है इसमें माल ढोने के लिए बहुत बहुत बिए देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धिन्यवाद दोस्तों आपको समय मिला तो मेरे लिए दोस्तों दिखाएंगे तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों फिर मिलेंगे नमस्कार